भिवानी में SP Varun Singla ने India News Haryana से खास बातचीत की। इस दौरान उन्होंने अपराध और नशे को रोकने का Master Plan बताया। इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से नशा बढ़ता जा रहा है, गांव में ग्राम प्रहरी की तैनाती भी होगी। और क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए सुनते हैं।
आपराधिक वारदातों की रोकथाम के साथ साथ भिवानी पुलिस अब लोगों से फ्रेंडली तरीके से पेश आएगी। साथ ही साथ अगर बात की जाए, कुछ ऐसे तरीके ईजाद किए जा रहे हैं भिवानी पुलिस कप्तान के द्वारा जिससे पुलिस सीधे तौर पर ग्रामीण तबके के लोगों से रूबरू होगी, ग्रामीण तबके के लोगों से इंटरेक्ट करेगी और इस दिशा में न केवल नशाखोरी रोकने का प्रयास किया जाएगा बल्कि साथ ही साथ पब्लिक फ्रेंडली होने के साथ साथ दूसरे तमाम तरह की कवायदें भिवानी पुलिस के द्वारा शुरू की जाएंगी। सर, किस तरह की कवायदें हैं? सबसे पहले पुलिस की स्ट्रेंथन की बात करूंगा। एकाएक देखा जाता है कोई बड़ा अपराध होता है, बड़ा Crime होता है तो पुलिस को जुटाना, पुलिस फोर्स को जुटाना काफ़ी बड़ी जो है एक चुनौती होती है। उस दिशा में किस तरह का कदम उठाया गया?
देखिए, अभी आ, हम किसी भी हालात में जब कोई भी एक इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है तो उस संबंध में पुलिस को एक साथ मोबिलाइज़ करना एक चुनौती होती है हमेशा। तो उसी के तहत हमने पूरे जिला पुलिस को हमने पांच कंपनियों में विभाजित किया है और सभी व्यक्तियों की बाय नेम उसमें ड्यूटी लगी हैं, किस तरह के उनको इक्विपमेंट्स प्रोक्योर करने हैं, एंटी राइट इक्विपमेंट्स, वो हर एक के लिए उसमें निश्चित किए गए हैं एवं वो हर एक कंपनी की जिम्मेवारी एक जियो लेवल के अधिकारी डीएसपी स्तर पर दी गई है। ऐसी एक संगठन बनाने की ये एक कवायद है जिसमें कि आप एक घंटे के अंदर पूरी फोर्स को मोबिलाइज़ करके आप किसी भी स्थान पर लेकर जा सकें। इससे हमारा जो पुलिस का रिस्पॉन्स टाइम है वो बहुत कम हो जाएगा और बहुत फास्ट हम लोग किसी भी घटना के ऊपर पहुंच पाएंगे और लोगों को जो है सुरक्षा और राहत प्रदान कर पाएंगे।
नशाखोरी को लेकर के एक Master Plan आपने साझा किया था India News Haryana के साथ जब आप यहाँ पर आपने ज्वाइन किया था उसके बाद, और India News के मंच कार्यक्रम में भी आपने प्रतिबद्धता जताई थी कि नशाखोरी रोकने के लिए काफ़ी वृहद प्रयास किए जाएंगे। किस तरह के प्रयास हैं सर?
देखिए, नशा एक मुख्य समस्या के रूप में मेरे सामने आया है जब से मैंने इस ज़िले की कमान संभाली है। तो इसके लिए एक एक योजना हमारे द्वारा तैयार की गई है जिसमें हम जितने भी गांव जो कि नशे की समस्या से ग्रसित हैं उन गांवों के एक तो सरपंच और अन्य जो जिम्मेदार लोग हैं उनकी एक मीटिंग हमारे डीएसपी स्तर पर ली जाएगी एवं उन युवाओं की, उन व्यक्तियों की सूची तैयार की जाएगी जो नशे से ग्रसित हैं और उनसे ये अपील की जाएगी, उनसे बात की जाएगी कि उनको डी एडिक्शन सेंटर्स में जो है एडमिट कराया जाए ताकि उनकी नशे की लत छूट सके। साथ ही साथ वो लोग नशा कहाँ से प्रोक्योर करते हैं इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे और इस तरीके से लगातार उन एरिया में पेट्रोलिंग बढ़ाकर और लोगों का साथ लेकर हम इस नशे की समस्या को वो टैकल करेंगे।
जाहिर तौर पर कानून का शिकंजा कसा जाएगा। ग्राम प्रहरी योजना आई थी सर, वो कहीं ना कहीं एक तरह से कहा जाएगा कि कागजों में या पर्दे के पीछे रही थी, उसको किस तरह से अब आगे रिवाइज किया जाएगा?
देखिए, ग्राम प्रहरी एक नई स्कीम जो है पुलिस के द्वारा जो चलाई गई है, जिसको करीब पिछले छः महीने से जिसका जो चलाई जा रही है, उसके तहत हमारे जो हर पुलिसकर्मी को एक गांव दिया गया है, जिसका वो ग्राम प्रहरी उसको अपॉइंट किया गया है। साथ ही साथ हर गांव पे एक सह सहायक ग्राम प्रहरी भी अपॉइंट किया गया है। तो ये उनको एक एक रजिस्टर्स दिए गए हैं, जिसमें उसमें करीब बीस भाग हैं और उसमें हर तरह की इंफॉर्मेशन जो कि अपराध की दृष्टि से पुलिस को रखनी चाहिए, चाहे वो उस उस क्षेत्र में चाहे पीओ बेल जंपर की हो, चाहे हिस्ट्री शीटर्स की हो, चाहे कोई ऐसे बड़े कोई ज़मीनी विवाद हों या अन्य उसके अंदर जैसे कोई नशाखोरी या शराब की तस्करी इत्यादि विभिन्न पहलुओं पे उसके अंदर इंफॉर्मेशन एकत्रित की जाती है। तो उसी स्कीम को हम बहुत ही उम्दा तरीके से और एक नए तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। अभी दो या तीन गांव करीब एक पुलिसकर्मी को जो दिए गए हैं उसको हम चेंज करके प्रत्येक पुलिसकर्मी को एक गांव अलॉट करेंगे। उसके लिए पुलिसकर्मियों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, स्कीम के तहत हम वो बढ़ाएंगे।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए भिवानी के पुलिस कप्तान Varun Singla जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि युवाओं को नशे की गर्त में जाने से रोकने के मकसद से इस तरह की जो योजनाएं हैं उनको फलीभूत किया जाएगा।